श्री नागेश्वर ज्योतर लेग नागू के ईश्वर रूप में भगवान शिव के बारह ज्योतर लिंगों में से एक है। यह गुजरात के द्वार का धाम से 17 किलोमीटर बाहरी क्षेत्र की ओर स्थित है। यह रूद्र सेहिता में इन भगवान को दारुकाव ने नागेश कहा गया है। शास्त्रों में इनकी उत्पत्ती की कथा सुनने की बड़ी महिमा बताई गई है। जो शिव भक्ट श्रधापूर्वक कथा सुनता है वो पापों से मुक्ती पाकर दिव्य शिव लोग को गमन करता है। नागेश्वर शब्द का अर्थ है नागू के भगवान, नाग जो की हमेशा भगवान शिव की गर्दन के चारों और कुंडली मारे पाए जाते है। इसलिए ये मंदिर विश और विश से संबंधित रोगों से मुक्ती के लिए प्रसिध है। नागेश्वर शिवलिंग गोल काले पत्थर वाले द्वार का शिला से त्री मुखी रूद्राक्ष रूप में स्थापित है। शिवलिंग के साथ देवी पार्वती की भी उपासना की जा सकती है। मंदिर का पौरानिक मेहत्व माना जाता है कि भगवान कृष्ण रुद्राभी शेक के द्वारा भगवान शिव की आराधना करते थे। और बाद में आदी गुरु शंकराचार्य ने कलिका पीठ पर अपने पश्चिमी मठ की स्थापना की। दारु का नाम की एक प्रसिद्ध राक्षसी थी, जो पार्वती जी से वर्दान प्राप्त कर अहनकार में चूर रहती थी। उसका पती दरु का महान बलशाली राक्षस था। उसने बहुत से राक्षसों को अपने साथ लेकर समाज में आतंक फैलाया हुआ था। वो यग्या आदी शुप कर्मों को नश्ट करता हुआ संत महात्माओं का सनहार करता था। वो प्रसिद्ध धर्मनाशिक, राक्षस था, पश्चिम समुद्र के किनारे सभी प्रकार की संपदाओं से भरपूर सोलह योजन विस्तार पर उसका एक वन था, जिसमें वो निव पास करता था। दारुका जहां भी जाती थी। व्रिक्षो तथा विविद उपकरणों से सुसजजित्वो वन भूमी अपने विलास के लिए साथ साथ ले जाती थी। महादेवी, पार्वती ने उस वन की देखभाल का दाइत्व दारुका को ही सौपा था। जो उनके वर रक्षा का धर्म पालन करते हुए महर्शी और्वने राक्षसों को शाप दे दिया। उन्होंने कहा कि जो राक्षस इस प्रित्वी पर प्राणियों की हिंसा और यग्यों का विनाश करेगा। उसी समय वो अपने प्राणों से हाथ धो बैठेगा। महर्शी और्व द्वा युद्ध में देवताओं को मारते हैं तो शाप के कारण स्वयम मर जाएंगे और यदि उन्हें नहीं मारते हैं तो पराजित होकर स्वयम भूखों मर जाएंगे। उस समय दारुका ने राक्षसों को सहारा दिया और भवानी के वर्दान का प्रयोग करते हुए वो संपू कानियों को सताने लगे एक बार धर्मात्मा और सदाचारी सुप्रिय नामक शिव भक्त वैशिय था जब वो नौक पर सवार होकर समुद्र में जल मार्ग से कहीं जा रहा था उस समय दरुक नामक एक भयन कर बलशाली राक्षस ने उस पर आक्रमन कर दिया राक्षस दारोक ने सभी लोगों सहित सुप्रिय का अपहरन कर लिया और अपनी पुरी में ले जाकर उसे बंदी बना लिया चून की सुप्रिय शिव जी का अनन्य भक्त थे इसलिए वो हमेशा शिव जी की आराधना में तनमे से लगे रहते थे कारागार में भी उनकी आराधना बंद नहीं हुई और उन्होंने अपने अन्य साथियों को भी शिव जी की आराधना के प्रतिजागरूप कर दिया वे सभी शिवभक्त बन गए कारागार में शिवभक्ती का ही बोल बाला हो गया जब इसकी सूचना राक्षस दारुप को मिली तो वो क्रोध में उबल उठा उसने देखा कि कारागार में सुप्रिय ध्यान लगाए बैठा है तो उसे डाटते हुए बोला वैशिय तु आखे बंद करके मेरे विरुद्ध कौन सा शद्यंत रच रहा है वो जोर जोर से चिलाता हुआ धमका रहा था इसका उस पर कुछ भी प्रभाव न पड़ा घमंडी राक्षस दारुक ने अपने अनुचरों को आदेश दिया कि इस शिवभक्त को मार डालो अपनी हत्या के भाय से भी सुप्रिय दरे नहीं और वह भयहारी संकट मोचक भगवान शिव को पुकारने में ही लगे रहे देव आप ही हमारे सर्वस्व हैं आप ही मेरे जीवन और प्रान है इस प्रकार सुप्रिय वैशिय की प्रार्थना को सुनकर भगवान शिव एक बिल से प्रकट हो गए उनके साथ ही चार दर्वाजों का एक सुन्दर मंदिर प्रकट हुआ उस मंदिर के मध्य भाग में गर्ब गरिह में एक दिव्य जियोतिरलीग प्रकाशित हो रहा था तथा शिव परिवार के सभी सदस्य भी उसके साथ विद्यमान थे वैशिय सुप्रिया ने शिव परिवार सहित उस जियोतिरलीग का दर्शन और पूझन किया सुप्रिय के पूजन से प्रसन भगवान शिव ने स्वयम पाशुपतास्त लेकर प्रमुक राक्षसों को वह उनके अनुचरों को तथा उनके सारे संसाधनों अस्त्र शस्त्र को नश्ट कर दिया लीला करने के लिए स्वयम शरीर धारन करने वाले भगवान शिव ने अपने भक्त सुप्रिय आदी की रक्षा करने के बाद उस वन को भी यह वर्दिया की आज से इस वन में ब्राहमन, क्षत्रिय, वैशिय तथा शूद्र इन चारों वर्णों के धर्मों का पालन किया जाएगा इस वन में शिव धर्म के प्रचारक श्रेष्ठ रिशी मुनी निवास करेंगे और यहां तामसिक दुष्ट राक्षसों के लिए कोई स्थान न होगा राक्षसों पर आये एसी भारी संकट को देख कर राक्षसी दारुका ने दीन भाव से देवी पार्वती की स्थुती की उसकी प्रार्थना से प्रसन माता पार्वती ने पूछा बताओ, मैं तेरा कौन सा प्रिय कार्य करूं? दारुका ने कहा मा, आप मेरे कुल की रक्षा करें। पार्वती ने उसके कुल की रक्षा का आश्वासन देते हुए भगवान शिव से कहा। नात, आपकी कही हुई बात इस युग के अंत में सत्य होगी, तब तक ये तामसिक स्रिष्टी भी चलती रहे। ऐसा मेरा विचार है। माता पार्वती शिव से आग्रह करती हुई बोली की, मैं भी आपके आश्रे में रहने वाली हूँ। आपकी ही हूँ। इसलिए मेरे दे गए वचन को भी आप प्रमानित करें। ये राक्षसी दारू का राक्षसियों में बलिष्ट मेरी ही शक्ती तथा देवी है। इसलिए ये राक्षसों के राज्य का शासन करेगी। ये राक्षसों की पत्निया अपने राक्षस पुत्रों को पैदा करेगी। जो मिल ज प्रिय, तुम मेरी भी बात सुनू, मैं भक्तों का पालन तथा उनकी सुरक्षा के लिए प्रसन्नता पूर्वक इस वन में निवास करूंगा, जो मनुश्य वर्न आश्रम धर्म का पालन करते हुए श्रध्धा भक्ती पूर्वक मेरा दर्शन करेगा, वो चक्रवर्ती राज करने वाले शिव दमपती ने आपस में हास्य विलास की बाते की और वही पर स्थित हो गए, इस प्रकार शिव भक्तों के प्रिय जियोतिरलीग स्वरूप भगवान शिव नागेश्वर कहलाए और पार्वती देवी भी नागेश्वरी के नाम से विख्यात हुई, इस प्रकार शिव जियोतिरलीग के रूप में प्रकट हुए हैं, जो तीनों लोकों की कामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं नागेश्वर जियोतरलीत के दर्शन करने के बाद जो मनुश्य उसकी उत्पत्ती और महात्मय संबंधी कथा को सुनता है वो समस्त पापों से मुक्त हो जाता है तथा संपूर्ण भौतिक और आध्यात सुखों को प्राप्त करता है